प्रिय छात्रों, PERFECTION IAS class में आपका स्वागत है। आ, हम लोग असहयोग के बारे में चर्चा कर रहे थे और आज असहयोग आंदोलन के बारे में, खास करके असहयोग आंदोलन के स्थगित किए जाने के बारे में और असहयोग आंदोलन की, की जो उल्लेखनीय उपलब्धियां रही हैं उसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि पिछले क्लास में आपसे चर्चा हुई थी, आपको बताया था मैंने कि 5 फरवरी 1922 को चौरी चौरा कांड के बाद गांधी जी ने आंदोलन के स्थगन का फैसला किया और फिर 12 फरवरी को कांग्रेस वर्किंग कमेटी की बैठक हुई जिसमें असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया गया। <clears throat> वस्तुतः आंदोलन के स्थगित किए जाने के पीछे की का जो मुख्य कारण है, आप जानते हैं कि गांधी का हिंसा पर काफ़ी जोर था और गांधी किसी भी तरह से आंदोलन को हिंसक होने से बचाना चाहते थे, जबकि आपने देखा है कि असहयोग आंदोलन के शुरू होते ही होते हिंसा हुई है। रॉलेट एक्ट के मामले में आपने देखा कि जब दिल्ली में 30 मार्च को हड़ताल का आयोजन किया गया तो बड़े पैमाने पर हिंसा हुई थी। इसके अलावा असहयोग आंदोलन के दौरान भी हिंसाएं हुई हैं, इसलिए साफ हिंसा नहीं हो ऐसा तो संभव नहीं जान पड़ता था। लेकिन गांधी जी को इस बात का डर था कि अगर आंदोलन हिंसक होता है तो अंग्रेजी सरकार को हिंसक आंदोलन को दबाने में आसानी हो जाएगी, वो हिंसक घटनाओं को आसानी से दबा पाएंगे और उनके पास इस हिंसक कार्रवाई को दबाने का एक मजबूत आधार भी होगा। तो जैसे ही गांधी ने आंदोलन को वापस लिए जाने का फैसला किया तो इससे कांग्रेसी नेताओं, देश के जो अन्य कांग्रेसी नेता थे, उन्होंने गांधी के इस स्थगन का विरोध किया और ख़ास करके पंडित मोतीलाल नेहरू और लाला लाजपत राय ने जेल से गांधी को आंदोलन को स्थगित किए जाने के विरोध में एक पत्र लिख करके उन्होंने गांधी का इशारा इस ओर आकर्षित किया। उन, उनका कहना ये था कि किसी एक स्थान में किसी एक किसी एक स्थान के पाप के लिए पूरे देश को दंड देना कहाँ तक जायज़ था। मतलब उनका इशारा चौरी चौरा कांड की ओर था। और खास करके कांग्रेस पार्टी के जो युवा नेता थे, जिसमें सुभाष चंद्र बोस और पंडित जवाहरलाल नेहरू, तो ये लोग भी असहयोग आंदोलन को स्थगित किए जाने से काफ़ी दुखी थे, काफ़ी परेशान थे और सुभाष चंद्र बोस ने तो इसको राष्ट्रीय दुर्भाग्य करार दिया था। कांग्रेसी नेताओं ने असहयोग आंदोलन के वापस लिए जाने को राष्ट्रीय अपमान माना और फिर खिलाफत के नेताओं को भी इस बात से दुख हुआ, चूँकि गांधी ने एक पक्षीय तरीके से इस आंदोलन को वापस ले लिया था, जबकि हम जानते हैं कि असहयोग की शुरुआत खिलाफत के मुद्दे को लेकर के हुई थी। तो इससे हिंदू मुस्लिम एकता की जो भावना थी वो कमज़ोर पड़ी और आपने देखा कि असहयोग आंदोलन के वापस लिए जाने के बाद पूरे देश में हिंदू मुस्लिम सौहार्द जो था वो बिल्कुल ख़त्म हो गया और बड़े पैमाने पर सांप्रदायिक हिंसा हुई। तो इस तरह से असहयोग आंदोलन का स्थगन जो है ये देश की जनता में निराशा की भावना का कारण बना और कुछ इतिहासकारों ने इसके लिए कहा भी है, जैसे मार्क्सवादी इतिहासकारों में जैसे रजनी पामदत्त जैसे लोगों ने असहयोग आंदोलन को वापस लिए जाने के पीछे गांधी के बुर्जुआ चरित्र को जिम्मेदार ठहराया है। रजनी पामदत्त साहब का कहना यह है कि गांधी जो थे वो बड़े बड़े पूंजीपतियों के बड़े बड़े ज़मींदारों के मित्र थे और जब उनको इस बात का अंदाज़ा हुआ कि ये आंदोलन जो है इन वर्गों के खिलाफ जा रहा है तो उन्होंने आंदोलन को वापस ले लिया। रजनी पामदत्त ने आरोप लगाया कि गांधी को अब यह एहसास हो रहा था कि लड़ाकू ताकतें जो है जनता जुझारू संघर्ष के लिए तैयार हो रही है, <clears throat> अमीर शोषकों के खिलाफ कमर कस रही है और आंदोलन उनके हाथ से निकलता जा रहा है, इसीलिए गांधी जी ने इस आंदोलन को वापस ले लिया। बारदोली प्रस्ताव को उन्होंने बारदोली प्रस्ताव को उन्होंने सबूत के रूप में पेश किया। उन्होंने कहा कि बारदोली प्रस्ताव में गांधी जी ने किसानों से लगान देने का आग्रह किया था। इस तरह से गांधी जो थे, सॉरी, गांधी ने बारदोली प्रस्ताव में गांधी ने किसानों को, ज़मींदारों, ये किसानों को लगान देने का आग्रह किया था। तो इस तरह से रजनी पामदत्त ये साबित करने का प्रयास करते हैं कि गांधी बुर्जुआओं के नेता थे और जैसे ही गांधी को इस बात का अंदाज़ा हुआ कि ये आंदोलन जो है ये उच्च वर्ग के खिलाफ होता जा रहा है, तो गांधी ने आंदोलन को वापस ले लिया। <clears throat> एक दूसरी बात और भी है कि गांधी ने इस आंदोलन के दौरान कहा भी था कि बारदोली में जब आंदोलन शुरू होगा तो देश के किसी अन्य भाग में हिंसा नहीं होनी चाहिए। इसके पीछे गांधी का तर्क यह था कि अगर आंदोलन में हिंसा होती है तो सरकार को दमनात्मक कार्रवाई करने का बहाना मिल जाएगा और गांधी जी की जो अहिंसावादी रणनीति है वो इसके खिलाफ है। गांधी जी की अहिंसात्मक रणनीति यह है कि अगर सरकार <clears throat> दमनात्मक कार्रवाई करती है, जनता अगर अहिंसक तरीके से आंदोलन कर रही है, धरना प्रदर्शन जुलूस निकाला जा रहा है और सरकार के द्वारा अगर हिंसक कार्रवाई की जाती है तो इससे पूरा का पूरा जनमत जो है वो सरकार के खिलाफ हो जाएगा। इसलिए गांधी आंदोलन को हमेशा अहिंसक रखने के ही पक्ष में थे।
आंदोलन वापस लेने लेने के पीछे गांधी जी की मंशा आंदोलन की ऊर्जा को बरकरार रखने एवं जनता को हतोत्साहित होने से बचाने की थी। गांधी जी ने लड़ाकू ताकतों के प्रभाव से आंदोलन को वापस लिया। रजनी पामदत्त साहब का यह आरोप जो है वो बिल्कुल सही प्रतीत नहीं होता है। उन्होंने चौरी चौरा कांड का हवाला दिया है, लेकिन चौरी चौरा की जो घटना घटी उसमें कहीं भी कार्यकर्ताओं ने जमींदारों के खिलाफ या आर्थिक संबंधों के खिलाफ आंदोलन छेड़ने जैसी वहाँ कोई बात नहीं है। चौरी चौरा का कांड जो है वो पुलिस की कार्रवाई के विरुद्ध था, इसलिए यह कहना कि लड़ाकू ताकतें जो थी वो तैयार हो रही थी, अमीर शोषकों के खिलाफ कमर कस रही थी और गांधी के हाथ से नेतृत्व निकलने वाला था, ये ऐसा आरोप जो है बिल्कुल ही उचित नहीं है, इसको जायज़ नहीं कहा जा सकता है। दूसरी बात है कि बारदोली प्रस्ताव में गांधी जी ने किसानों से कर एवं लगान देने की बात कही थी, तो गांधी जी ने कभी भी जमींदारों के खिलाफ, है ना, गांधी वर्ग संघर्ष के पक्षधर नहीं थे, गांधी वर्ग समन्वय के पक्षपाती थे और गांधी की सोच ये थी कि समाज के सभी वर्गों की भागीदारी से ही आंदोलन मजबूत हो सकता है और देश की जनता को आज़ादी मिल सकती है। तो ऐसी परिस्थिति में <clears throat> कर न अदा करने का आंदोलन जो था वो असहयोग आंदोलन का हिस्सा था और अगर असहयोग आंदोलन वापस ले लिया गया तो इसी स्थिति में कर न देने का आंदोलन कैसे चल सकता था। सच्चाई तो यह है कि गांधी जी गांधी जी द्वारा आंदोलन वापस लिए जाने का मुख्य कारण यह था कि 1921 के 1921 के वर्ष के उत्तरार्ध से आंदोलन धीरे धीरे कमज़ोर पड़ रहा था। छात्र जो था, छात्र फिर से स्कूलों में लौट रहे थे। वकील वकीलों के द्वारा जो शुरू में अदालतों का बहिष्कार किया गया था, लेकिन वकील भी पुनः अदालतों में लौट रहे थे। पूंजीपतियों के पास जो विदेशी वस्तुओं का, विदेशी कपड़ों का स्टॉक था, वो उनके लिए चिंता का कारण बना हुआ था और धरना, जुलूस, रैलियों में लोगों की संख्या घटती जा रही थी। ऐसी परिस्थिति में आंदोलन को वापस लेने के सिवा गांधी के पास कोई विकल्प नहीं रह गया था। चूँकि कोई भी आंदोलन की सफलता और विफलता जो है वो जन भागीदारी पर निर्भर करती है और अगर जनता का समर्थन ही ना मिले तो फिर आंदोलन को आगे जिंदा रखना जो है वो मुश्किल हो जाता है। तो इस तरह से रजनी पामदत्त साहब का जो ये आरोप है कि गांधी ने अपने बुर्जुआ मित्रों के हितों को ध्यान में रख करके आंदोलन को वापस ले लिया, ऐसा कहना बिल्कुल ही सही प्रतीत नहीं होता है। वस्तुतः आंदोलन के स्थगन को हम संघर्ष विराम संघर्ष की रणनीति से सही तरीके से समझ सकते हैं। गांधी ने कहा कि कोई भी जो जन, जनांदोलन है उसको लगातार अनिश्चित काल तक नहीं चलाया जा सकता है। गांधी की सोच ये थी कि आदमी की कोई भी व्यक्ति जो है उसकी जो सहन शक्ति है, उसके बलिदान करने की जो शक्ति है वो असीमित नहीं होती है। गांधी ने कहा कि कोई भी आंदोलन जो है उसमें पड़ाव आता है। सीढ़ियाँ चढ़ने के बाद वह सुस्ताता है है ना, और फिर से नए नए सिरे से वो ऊर्जा को संजोता है जिससे कि अगले आंदोलनों में वो महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों को निभा सके। तो इस तरह गांधी ने कहा कि साहब ये आंदोलन जो है, आंदोलन का वापस लिया, लिया जाना, आंदोलन को स्थगित कर देना या समझौतावादी रुख अख्तियार कर लेना, है ना, ये गांधीवादी रणनीति का हिस्सा था। और गांधी की सोच ये थी कि ये आंदोलन जो है ये हिंसक हो रहा है और ऐसा हुआ भी। गांधी की आशंका जो थी वो बिल्कुल जायज़ थी। पाँच तारीख को चौरी चौरा में लोगों की भीड़ ने थाने को घेर करके आग लगाई थी, जिसमें 22 पुलिसकर्मी जिंदा मारे गए थे। लेकिन सॉरी लेकिन दो ही दिन के बाद रायबरेली में भी एक घटना घटी, जहां प्रदर्शनकारियों पर पुलिस ने गोलियां चलाई और लगभग सात लोगों को मार दिया गया था। तो गांधी ऐसा महसूस कर रहे थे कि अगर ये जो सविनय अवज्ञा आंदोलन अगर देश में देशव्यापी स्तर पर होता है और देश के विभिन्न भागों में अगर आंदोलन चलाया जाता है और उस दौरान अगर हिंसक घटनाएं घटती हैं तो पुलिस को कार्रवाई का बहाना मिल जाएगा और पुलिस सख्त कार्रवाई करेगी, इससे जनता का मनोबल टूट जाएगा और अगले आंदोलनों में जनता की भागीदारी जितनी होनी चाहिए उतनी भागीदारी नहीं हो पाएगी। इसलिए गांधी ने आंदोलन को स्थगित किया। और इसका एक कारण और भी है कि गांधी जी ने जब आंदोलन के को स्थगित करने का निर्णय लिया तो एक साल बीतने वाला था, सरकार के रवैये में कोई बदलाव नहीं आया था और जनता का उत्साह भी धीरे धीरे कमज़ोर पड़ रहा था। तो ऐसी स्थिति में गांधी ने ऐसा महसूस किया कि आंदोलन को अगर वापस ले लिया जाता है तो जनता के मनोबल को बनाए रखा जा सकेगा, जनता की ऊर्जा को बनाए रखा जा सकेगा और आगामी आंदोलनों में फिर से जनता जो है पूरी ऊर्जा के साथ, पूरे मनोबल के साथ भाग लेगी और आंदोलन जोरदार हो पाएगा। तो इस तरह से गांधी ने चौरी चौरा कांड के बाद आंदोलन को स्थगित कर दिया। चूँकि गांधी की सोच ये थी कि आंदोलन की कमजोरियां प्रकट होने लगी थी, आंदोलन धीरे धीरे कमज़ोर पड़ रहा था और गांधी को एक मौका चाहिए था और चौरी चौरा के रूप में गांधी को मौका मिला और गांधी ने आंदोलन को स्थगित कर दिया। यहाँ एक बात और भी ध्यान देने की है कि चौरी चौरा में 22 पुलिसकर्मी 22 पुलिसकर्मियों को जिंदा जला दिया गया था, वहाँ 22 पुलिसकर्मी मारे गए थे। लेकिन इसके ठीक पहले नवंबर महीने में जब प्रिंस ऑफ वेल्स का बम्बई दौरा हुआ था, उस दौरान भी बड़े पैमाने पर हिंसक घटनाएं घटी थी और अंठावन लोग मारे गए थे। तो इस तरह से असहयोग आंदोलन के दौरान लगातार हिंसा हो रही थी और गांधी की सोच ये थी कि असहयोग आंदोलन के लिए जनता अभी पूरी तरह तैयार नहीं है। क्योंकि असहयोग आंदोलन जो था एक अहिंसक आंदोलन था और एक वर्ष में जनता को शायद इतना प्रशिक्षण नहीं दिया जा सकता था जिससे कि जनता असहयोग जैसे कार्यक्रम को सही तरीके से चला सके और हिंसा बिल्कुल ना हो। तो इस तरह से गांधी ने चौरी चौरा कांड के बाद असहयोग आंदोलन को स्थगित कर दिया और ये आंदोलन जो था वो बंद हो गया। और फिर गांधी के नेतृत्व में अगला जो आंदोलन है वो 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में शुरू हुआ। तो ये स्थगन के बारे में आपसे चर्चा हुई और आपने जाना कि किस तरह से गांधी ने और गांधी ने क्यों आंदोलन को स्थगित किया। वस्तुतः इतिहासकारों का एक बहुत बड़ा वर्ग है जो ये मानता है कि गांधी का आंदोलन का स्थगन जो है तो ये जो निर्णय था, ये चूँकि गांधी ने एक तरफा ये निर्णय लिया था, चूँकि कांग्रेस के सभी प्रमुख नेता जो थे वो जेलों में बंद थे और फिर गांधी ने इस तरह का फैसला लिया, इससे थोड़ी सनसनी फैली, कांग्रेसी नेताओं को असंतोष हुआ, कुछ कांग्रेसी नेताओं ने इसको बड़े ही कुछ कांग्रेसी नेताओं ने इस गांधी गांधी के इस कृत्य की कठोर भर्त्सना भी की। कुछ नेताओं ने गांधी को अब चूका हुआ नेता मान लिया, मतलब कि गांधी का प्रभाव जो था धीरे धीरे जनता से ख़त्म हो रहा था, इस तरह की बातें भी कही गई। लेकिन ये सब ये सारी बातें जो हैं वो इन सारी बातों का जवाब फिर आने वाले समय में मिलता है। ये सारे सवाल जो है जो गांधी के निष्ठा पर उठाए गए या गांधी की ईमानदारी पर उठाए गए या गांधी को बुर्जुआ चरित्र वाला नेता कहा गया, तो गांधी ने अपने इन सारे सवालों का गांधी ने इन सारे सवालों का जवाब दिया है ना, तुरंत नहीं, लेकिन सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान आप देखेंगे कि गांधी ने है ना इन सारे सवालों का जवाब दिया है और गांधी ने जनता को समझाया है कि अहिंसक आंदोलन जो है वो क्यों जरूरी है। दूसरा पहलू जो असहयोग आंदोलन का है वो है असहयोग आंदोलन की उपलब्धियाँ। हम जानते हैं कि असहयोग आंदोलन जो है तीन मुद्दों को लेकर के शुरू हुआ था। पहला पंजाब का मुद्दा, दूसरा खिलाफत का प्रश्न और तीसरा स्वराज्य का मामला था। तो आपने देखा कि 5 फरवरी को आंदोलन को वापस ले लिया गया। तो इस तरह से आंदोलन जिन कारणों से शुरू हुआ था तो उन कारणों में से किसी का भी समाधान नहीं निकल सका। पंजाब का जो मुद्दा था है ना, तो आपने देखा कि हंटर कमेटी ने बिल्कुल इस पूरे मामले पर लिपापोती करने का प्रयास किया, जनरल डायर को बिल्कुल निर्दोष साबित किया गया। खिलाफत का मामला जो है वो समय के साथ अप्रासंगिक हो गया। क्यों अप्रासंगिक इसको इसलिए भी कह रहे हैं, इसकी अप्रासंगिकता यह है कि तुर्की में तुर्की के राष्ट्रवादियों ने जुबा तुर्क आंदोलन शुरू किया, वहाँ मुस्तफ़ा कमाल पाशा के नेतृत्व में एक सरकार का गठन हुआ, उसने खलीफा के पद को ही समाप्त कर दिया। तो इस तरह से खिलाफत आंदोलन की अप्रासंगिकता नहीं रह गई थी। और जहाँ तक स्वराज्य का सवाल है तो स्वराज्य भी जनता को नहीं प्राप्त हो सका था।
तो इस तरह से अगर हम उपलब्धियों की बात कहें तो यहाँ तो गांधी ने जिन मुद्दों को लेकर के आंदोलन शुरू किया था उन मुद्दों पर गांधी को कोई बड़ी सफलता नहीं मिली, गांधी को कोई खास कोई खास सफलता नहीं मिली। लेकिन यह आंदोलन जो है इसको असफल नहीं कहा जा सकता या इसको निरर्थक भी नहीं कहा जा सकता है। इस आंदोलन की सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसने पूरे देश के लोगों को एकजुट कर दिया, है ना, ये बहुत बड़ी बात है। अब तक भारत भारत की राजनीति की जो मुख्य धारा थी उसमें पढ़े लिखे लोगों का ही वर्चस्व था, महानगर में रहने वाले लोगों का ही दबदबा हुआ करता था। लेकिन असहयोग आंदोलन ने भारत के सुदूर ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले किसानों को, मजदूरों को, दस्तकारों को, कारीगरी पेशा के लोगों को, यहाँ तक कि चाय बागान के मजदूरों को, रेलवे कर्मशालाओं में काम करने वाले मजदूरों को, बड़े बड़े पूंजीपतियों को, व्यवसायियों को, जमींदारों को, है ना, इसके अलावा औरतों को, बच्चों को, है ना, बूढ़े लोगों को, आदिवासियों को, सबको एकजुट करने का काम किया। और इसमें से बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनमें पहली बार राजनीतिक चेतना का विकास हुआ। तो इस तरह से इस आंदोलन ने पूरे भारत के लोगों को एकजुट किया और अब कांग्रेस पर यह कोई आरोप नहीं लगा सकता था, यह कोई आरोप नहीं लगा सकता था कि कांग्रेस जो है मुट्ठी भर लोगों का प्रतिनिधित्व करती है। इस आंदोलन में लाखों लाख लोगों की सहभागिता हुई है। तो इस तरह से इस आंदोलन ने भारत की जनता पर काफ़ी प्रभाव डाला है और इस आंदोलन का असर जो है देश के सभी भागों में देखा गया, कहीं थोड़ा कम और कहीं ज़्यादा। तो इस तरह से असहयोग आंदोलन जो है बड़ा प्रभावी साबित हुआ। दूसरी बात है कि असहयोग आंदोलन के द्वारा साधारण जनता को गांधी ने निर्भीकता प्रदान की। मतलब कि अब जनता में अंग्रेजी शासन के विरोध करने का साहस आ गया। पहले जनता अंग्रेजों का विरोध करने से डरती थी, जनता जेल जेल जाने से डरती थी, लेकिन अब गांधी का ये प्रभाव था, गांधी ने लोगों को सिखाया भी। एक्चुअली गांधी को दोनों ही काम एक साथ करने होते हैं। मैं एक उदाहरण के रूप में आप इसको ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। आपको याद होगा कि चम, अपनी चंपारण यात्रा के दौरान जब गांधी मोतिहारी पहुँचे थे तो वहाँ के सिविल एसडीओ ने गांधी जी को वापस लौट जाने का आदेश दिया था। उस समय गांधी ने उस आदेश को मानने से मना कर दिया था। गांधी ने कहा था कि आपके आदेश को नहीं माना जा सकता है, भले ही आप इसके लिए जो भी कार्रवाई करें उस कार्रवाई के लिए वो तैयार थे। इस तरह से गांधी ने, है ना, जनता को सिखाया भी कि किस तरह से विरोध करना है और अंत अंग्रेजी सरकार को झुकना पड़ा था। तो पहले जनता सरकार का विरोध करने से घबराती थी, जेलों में जाने से डरती थी, लेकिन अब जनता के मन से अंग्रेजी शासन प्रशासन का भय समाप्त हो गया था और असहयोग आंदोलन के दौरान बड़ी संख्या में लोगों को गिरफ्तार किया गया, लोगों को जेलों में डाला गया।
और अब लोग जेल जाने से नहीं डरते थे। आपने देखा कि छात्र, बड़ी संख्या में छात्रों की भी गिरफ्तारियां हुई थी। तो इस तरह से लोगों के मन से अंग्रेज़ों का जो भय था वो लगभग दूर हो गया था। और एक बात और भी है, असहयोग आंदोलन ने भारतीय जनता को आधुनिक राजनीति से परिचित कराया, आज़ादी की भूख जगाई और भारत की गरीब निरक्षर जनता, जिसके बारे में अंग्रेज ये उम्मीद नहीं कर सकते थे कि ये भी आंदोलन का हिस्सा बनेंगे, वैसे लोगों ने आंदोलन में हिस्सेदारी कर आंदोलन को मजबूत आधार प्रदान किया। तो ये असहयोग आंदोलन की बहुत बड़ी उपलब्धि मानी जाएगी। इसके अलावा हिंदू मुस्लिम एकता के दृष्टिकोण से भी ये आंदोलन जो है इसका बड़ा ही महत्व रहा है। आपने देखा कि 1919 से 1922 तक, है ना, इस पहले बड़े आंदोलन में हिंदू और मुसलमानों की भागीदारी जो है वो ज़बरदस्त रही है। और कई जगहों पर तो मुसलमानों की जो मुसलमानों का जो आंदोलन में मुसलमानों की आंदोलन में जो सहभागिता रही है वो किसी भी अन्य वर्ग से उसको कमतर करके नहीं आंका जा सकता है। कई जगहों पर तो जेलों में बंद होने वाले दो तिहाई मुसलमान थे और इस तरह से हिंदू मुस्लिम एकता का माहौल कायम हुआ, जो इस आंदोलन की प्रशंसनीय उपलब्धि कही जाएगी। इसके अलावा इस आंदोलन ने भारत में कुटीर उद्योगों को बढ़ावा दिया। गांधी का खादी और चरखा पर विशेष जोर था। आपने देखा कि आंदोलन के क्रम में 20 लाख खादी चरखे बांटे गए हैं और फिर स्वदेशी पर भी इस आंदोलन ने जोर दिया था। इसका परिणाम यह हुआ कि भारत में स्वदेश भारत में स्वदेशी उद्योगों का विस्तार हुआ, स्वदेशी उद्योगों का विकास हुआ और इससे भारतीय पूंजीपतियों को फायदा हुआ। तो इस तरह से कुटीर उद्योगों को बढ़ावा देना, स्वदेशी को बढ़ावे बढ़ावा देने से भारत के जो पूंजीपति थे उनको फ़ायदा हुआ। यहाँ कल कारखानों की स्थापना हुई और इससे भारत की अर्थव्यवस्था जो थी वो मजबूत हुई। इसके अलावा इस आंदोलन में आपने देखा है कि औरतों की भी भागीदारी रही है। यह पहली बार है जब औरतें घर की चहारदीवारी से निकली और उन्होंने राष्ट्रीय सवाल पर गांधी जी के आह्वान पर आंदोलन में भागीदारी की। खास करके विदेशी वस्त्र, विदेशी वस्तु और शराब की दुकानों पर इन्होंने धरना दिया और इस तरह से औरतों की भागीदारी महत्वपूर्ण रही है इस आंदोलन में। इसके अलावा गांधी के जो रचनात्मक कार्यक्रम हैं, तो गांधी के रचनात्मक कार्यक्रम में आप देखते हैं कि गांधी छुआछूत का विरोध करते हैं। तो जहाँ तक छुआछूत के विरोध का मामला था तो गांधी की सोच ये थी कि भारत की लगभग एक चौथाई आबादी जो आबादी है उसको अछूत वर्ग कहा जाता था। तो गांधी की सोच ये थी कि गांधी पहली बात तो यह कि गांधी का मानना यह है कि ये जो छुआछूत की प्रथा है ये अमानवीय है। गांधी का कहना था कि अमानवीय प्रथा है और और इस प्रथा से किसी भी सब समाज को मुक्त होना चाहिए। तो गांधी के रचनात्मक कार्यक्रम के दौरान गांधीवादी कार्यकर्ता जो हैं वो गाँवों में गए और वहाँ जाकर के छुआछूत की भावना का उन्होंने विरोध किया और अछूतों को राजनीति के मुख्य धारा में लाने का प्रयास किया। तो इस तरह से ये आंदोलन जो है ये जो है आंदोलन की उपलब्धि मानी जाएगी। इसके अलावा और भी कुछ चीज़ें हैं जिसको देखने की ज़रूरत है इस संदर्भ में। आपने देखा कि गांधी ने शराबबंदी का विरोध किया है। बिहार जैसे प्रांत में ताड़ीबंदी का की बात कही गई, बड़े पैमाने पर आंदोलन चलाया गया। इससे जनता को उस कुरीति से, वो जो जनता में जो वो शराब पीने की आदत थी, ताड़ी पीने की आदत थी, उससे जनता मुक्त हो पाई। तो इस तरह से उनके चरित्र के विकास का काम भी गांधी कर रहे थे। और इस आंदोलन की सबसे बड़ी उपलब्धि ये रही है कि इस आंदोलन ने कार्यकर्ताओं की एक बड़ी फौज तैयार की। आपने देखा था कि गांधी ने जब सरकारी शिक्षण संस्थाओं का बहिष्कार का नारा दिया था तो बड़ी संख्या में सरकारी स्कूल और कॉलेजों में पढ़ने वाले छात्रों ने गांधी के आह्वान पर स्कूल कॉलेजों का परित्याग कर दिया था। और ये जो थे, ये असहयोग आंदोलन में बड़ी ही मजबूती से ये अपनी भागीदारी निभा निभा रहे थे। और बाद के दिनों में जो गांधी का आंदोलन है उसमें यही जो छात्र हैं ये कांग्रेसी कार्यकर्ता के रूप में आंदोलन में अहम भूमिका निभाते हैं। और इससे आगामी दिनों में जो आंदोलन चलेगा, खास करके जो सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट है, उसमें गांधी बहुत हद तक सफल होते हैं। उनका ये आंदोलन जो है बड़ा ही ज़ोरदार होता है। तो इस तरह आपने देखा कि असहयोग आंदोलन की कई एक उपलब्धियां हैं और इन उप, इन उपलब्धियों से ऐसा प्रतीत होता है कि आंदोलन को बिल्कुल असफल कहा जाए ये उचित नहीं होगा। तो इस तरह आपने असहयोग के सभी पक्षों पर चर्चा की। आपसे जो चर्चा हुई है असहयोग के सभी पक्षों पर, तो आपने जाना है कि असहयोग आंदोलन जो है भारत का पहला जन आंदोलन था। फिर आपने यह भी जाना कि असहयोग आंदोलन के क्या कुछ कारण थे, जिसमें आपने जाना कि प्रथम विश्व युद्ध किस तरह से भारतीयों को प्रभावित कर रहा था। दूसरी बात है कि अंग्रेजी सरकार ने युद्ध के वर्षों में एक काला कानून लाया था, इसको रॉलेट एक्ट का नाम दिया था, जो भारतीयों को, जिससे भारतीय काफ़ी निराश थे और भारतीय इस काले कानून का, भारतीयों ने इस काले कानून का विरोध किया था। इसी रॉलेट एक्ट से जुड़ा हुआ जलियांवाला बाग का मामला है। जलियांवाला बाग का कांड हुआ जिसमें निर्दोष लोगों पर पुलिस ने गोलियां चलाई, तीन सौ उनासी लोग मारे गए थे। फिर आपने देखा कि हंटर कमेटी में किस तरह से इस पूरे मामले पर लीपापोती करने का प्रयास किया गया। मानफोर्ट सुधारों की अपर्याप्तता भी भारतीयों के भारतीयों के उत्तेजित होने का कारण बना था। इसके अलावा खिलाफत का मामला, तो ये सब कारण थे जो असहयोग आंदोलन के लिए मुख्य रूप से उत्तरदायी थे। इसके अलावा आपने देखा है कि खिलाफत के नेताओं के साथ मिलकर गांधी ने किस तरह से असहयोग आंदोलन को शुरू करने का काम किया और फिर कलकत्ता कांग्रेस और फिर नागपुर कांग्रेस में किस तरह से असहयोग के पक्ष में प्रस्ताव पारित किए गए, जनता के सामने असहयोग के कार्यक्रमों को रखा गया और फिर आंदोलन एक जनवरी 1921 से पूरे उत्साह के साथ शुरू हुआ और जनता ने गांधी का पूरा का पूरा साथ दिया इस आंदोलन में। जितने भी कार्यक्रम थे उसको जनता ने अपनाया, जनता ने उन कार्यक्रमों पर चलने का प्रयास किया। लेकिन आपने देखा कि पाँच फरवरी उन्नीस सौ बाईस को गांधी ने चौरी चौरा कांड के होने पर इस आंदोलन को वापस ले लिया और फिर आंदोलन के स्थगन के जो कारण थे उसकी चर्चा हमने अभी आपसे की है और उसकी उपलब्धियों को हमने आपको बताया है। तो इस तरह से असहयोग के जितने भी प्रमुख पक्ष थे उसकी चर्चा आपसे हो चुकी है। और अगर आप इस पूरे के पूरे पाठ को अगर आप गौर से देखेंगे, सुनेंगे तो निश्चित तौर पर आपको लाभ होगा। धन्यवाद।